गोरे मुखड़े से घुंघटा हटाने दे।
Hi friends, स्वागत है हमारे YouTube channel editor Anand में। तो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम कुछ इस प्रकार से Status video बनाने वाले हैं, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख चुके हो। तो फ्रेंड, इस प्रकार का Status video बनाना बहुत ही आसान है, बस आपको वीडियो को एंड तक देखना है ताकि आप स्टेप बाय स्टेप समझ पाएँ कि वीडियो को कैसे एडिट करना है। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और साथ में बेल आइकन को दबा दो ताकि जब मैं कोई ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो बनाऊं तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। फ्रेंड, ऐसे Status video बनाने के लिए हमें एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम है kinemaster. तो उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, हम Video editing के लिए अपने kinemaster एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं।
फ्रेंड, हम अपने kinemaster एप्लीकेशन में आ गए हैं। अब यहाँ से आपको क्रिएट न्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से आपको 16.9 का रेशियो लेके यहाँ से आपको नेक्स्ट कर देना है। अब फ्रेंड, यहाँ से हम अपने फ़ोटो का सिलेक्शन करेंगे। तो चलिए फ्रेंड, मैं यहाँ से अपने फ़ोटो का सिलेक्शन कर ले रहा हूँ। फ्रेंड, मैं यहाँ से पाँच छः फ़ोटो ले रहा हूँ, आप चाहो जितने फ़ोटो ले सकते हो। तो चलिए फ्रेंड, मैं यहाँ से अपने फ़ोटो का सिलेक्शन कर ले रहा हूँ। यहाँ पर आप अपना फ़ोटो भी लगा सकते हो। फ्रेंड, मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं कि मैं यहाँ पर जितने फ़ोटोज़ और वीडियोज़ का यूज कर रहा हूँ उनका सबका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ से हमें कट कर देना है। उसके बाद हमें कुछ इस प्रकार से स्टार्टिंग पोजीशन पे आ जाना है। अब फ्रेंड, यहाँ पर हम फर्स्ट वाले फ़ोटो को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हमें पेन एंड जूम में आना है। उसके बाद हमें कुछ इस प्रकार से इसे बराबर कर देना है। बराबर करने के बाद यहाँ पर हमें फ़ोटो को दोनों फिंगर से कुछ इस प्रकार से जूम करके अच्छी तरीके से सेट कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको भी कर लेना है। उसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। सेकंड फ़ोटो को सिलेक्ट करना है। सेम प्रोसेस करके पेन एंड जूम में आना है। आने के बाद हमें इसे बराबर कर देना और फोटो को कुछ इस प्रकार से दोनों फिंगर से जूम करके अच्छी तरह से सेट कर लेना है। उसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। तीसरे फोटो को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हम पेन एंड जूम में आएंगे। आने के बाद यहाँ पर हमें कुछ इस प्रकार से बराबर कर देना है। उसके बाद हमें कुछ फोटो को इस प्रकार से दोनों फिंगर से जूम करके अच्छी तरीके से इसे सेट कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, तो इसी प्रकार से आपको सभी फोटो को अच्छी तरीके से सेट कर लेना है। तो चलिए फ्रेंड, मैं इसे जल्दी जल्दी कर ले रहा हूँ ताकि हमारा वीडियो ज़्यादा लंबा ना बने। तो फ्रेंड, यहाँ पर हमने अपने सभी फोटो को अच्छे तरीके से सेट कर लिया है। अब यहाँ पर हम एक ट्रांजिशन इफेक्ट लगाएंगे। तो इफेक्ट लगाने के लिए यहाँ पर हमें इस प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हम ट्रांजिशन इफेक्ट में आ जाएंगे। अब यहाँ पर आपको एक इफेक्ट डाउनलोड करना है। तो फ्रेंड, वो देख सकते हो, उस इफेक्ट का नाम है यहाँ पर क्लॉक वर्क। इसी इफेक्ट को आपको डाउनलोड कर लेना है। तो इसे डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको इस स्टोर के ऑप्शन में जाना है, यहीं से आपको डाउनलोड कर लेना है। तो चलिए फ्रेंड, इसे मैं ओपन कर ले रहा हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ पर हमें फर्स्ट वाला कुछ इस प्रकार से दे देना है। देने के बाद यहाँ से हमें ओके कर देना है। सेकेंड वाले प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे।
और फिर से हमें क्लिक वर्क में आ जाना है, देख सकते हो फ्रेंड। उसके बाद यहाँ पर हमें सेकंड वाला दे देना है। देने के बाद यहाँ से हमें ओके कर देना है। अब यहाँ पर हम थर्ड वाले पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें क्लॉक वर्क में आ जाना है। यहाँ पर हमें थर्ड वाला दे देना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको सभी में अप्लाई कर देना है। तो चलिए फ्रेंड, मैं इसे जल्दी जल्दी कर ले रहा हूँ ताकि हमारा वीडियो ज़्यादा लंबा ना बने। तो फ्रेंड, हमने अपने सभी फोटो में ट्रांजिशन इफेक्ट को अप्लाई कर दिया है। अब यहाँ पर हमें इस एरो पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें एक हज़ार अस्सी पर इसे चौबीस रख लेना है। उसके बाद यहाँ पर हमें सेव पर क्लिक कर देना है और एक बार इस वीडियो को हमें सेव कर लेना है। तो फ्रेंड, जब तक हमारा वीडियो सेव हो रहा तब तक हम वेट कर लेते हैं। फ्रेंड, हमारा वीडियो सेव हो गया है। अब यहाँ से हमें कुछ इस प्रकार से बैक आ जाना है। देख सकते हो फ्रेंड, यहाँ पर आपको एकदम बैक आ जाना है, एकदम होम स्क्रीन पर। उसके बाद यहाँ पर हमें फिर से प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें फिर से 16.9 का रेशियो लेना है। लेने के बाद यहाँ से आपको नेक्स्ट कर देना है। अब यहाँ पर फ्रेंड, जो अभी हमने वीडियो एक्सपोर्ट किया था उसी को यहाँ पर ऐड कर लेना है। तो चलिए फ्रेंड, उसे मैं ऐड कर ले रहा हूँ। ऐड करने के बाद यहाँ से हमें कट कर देना है। उसके बाद हमें कुछ इस प्रकार से स्क्रॉल करके स्टार्टिंग पोजीशन पे आ जाना है। अब फ्रेंड, यहाँ पर हम इस वीडियो पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हम नीचे के साइड में आ जाएंगे। तो यहाँ पर हमें एक ऑप्शन मिल जाएगा वैगनेट को, इसे को हमें ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद यहाँ से हमें कट कर देना है। अब फ्रेंड, इसमें हम एक टेम्पलेट वीडियो लगाएंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे, मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने अपने टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर लिया है। उसके बाद हमें कुछ इस प्रकार से यहाँ पर स्पीड स्क्रीन पे आना है। आने के बाद यहाँ पर हमें फुल स्क्रीन कर लेना है। करने के बाद यहाँ से हमें बैक आ जाना है और यहाँ पर हमें नीचे के साइड में जाना है। यहाँ पर हमें ब्लेंडिंग के ऑप्शन में आ जाना है। आने के बाद यहाँ पर हमें कुछ इस प्रकार से इसे स्क्रीन कर देना है। स्क्रीन करने के बाद यहाँ से हमें ओके कर देना है। अब फ्रेंड, यहाँ पर हम फर्स्ट वाले वीडियो को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हमें थ्री डॉट पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद हमें इसे डुप्लीकेट एज लेयर कर लेना है। कुछ इस प्रकार से देख सकते हो फ्रेंड। करने के बाद हमें कुछ इस प्रकार से इसे थोड़ा सा छोटा कर लेना है। छोटा करने के बाद इसे हमें रोटेट करके लाना है। इस फ्रेम में अच्छी तरीके से सेट कर देना है। देख सकते हो फ्रेंड, यहाँ पर हम थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे और इसे सेंड टू बैक कर देंगे। बैक करने के बाद इसे हमें थोड़ा सा छोटा करके अच्छी तरीके से सेट कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसे आपको अच्छी तरीके से सेट कर लेना है। सेट करते समय आपको जल्दबाजी एकदम नहीं करनी है। अब यहाँ पर हम क्रॉपिंग के ऑप्शन में आ जाएंगे। आने के बाद इसे हमें कुछ इस प्रकार से अच्छी तरीके से क्रॉप कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको भी क्रॉप कर लेना है। क्रॉप करने के बाद यहाँ पर हमें मैश को इनेबल कर देना और फेदर को हमें कुछ इस प्रकार से बढ़ा लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको कर लेना है। करने के बाद यहाँ से हमें ओके कर देना है। अब फ्रेंड, यहाँ पर हम फिर से लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर हम इफेक्ट में आएंगे। इफेक्ट में आने के बाद यहाँ पर हम बेसिक इफेक्ट में आएंगे। उसके बाद यहाँ पर हमें फर्स्ट वाला सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से हमें ओके कर देना है और इसकी साइज को कुछ इस प्रकार से बढ़ा लेना है, फुल स्क्रीन में कर देना है।
करने के बाद यहाँ पर हमें थ्री डॉट पर क्लिक करना है और इसे सेंड टू बैक कर देना है कुछ इस प्रकार से। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको भी कर देना है। करने के बाद यहाँ पर हमें इसकी ड्यूरेशन को खींचकर यहाँ पर एंड तक कुछ इस प्रकार से रख लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको भी रख लेना है। उसके बाद हमें कट कर देना और स्टार्टिंग पोजीशन पे आ जाना है। फ्रेंड यहाँ पर सॉन्ग की बात करें तो इसी टेम्पलेट में आपको सॉन्ग मिल जाएगा। अगर आपको दूसरा सॉन्ग लगाना है तो उसके लिए यहाँ पर इस टेम्पलेट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर इसकी आइडियो को कुछ इस प्रकार से म्यूट कर देना है। म्यूट करने के बाद यहाँ से हमें ओके कर देना है और आप दूसरा सॉन्ग लगा सकते हैं यहाँ पर इस आडियो के सेक्शन में जाके। और फ्रेंड हम Status video को थोड़ा सा आपको प्ले कर कर दिखाते हैं। तो देख सकते हो फ्रेंड, हमारा Status video कुछ इस प्रकार से बनकर तैयार हुआ है। अब इसे अपने फ़ोन में सेव करने के लिए यहाँ पर इस एरो पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप क्वालिटी अपने हिसाब से रख सकते हो और सेव पर क्लिक कर देना है और आपका वीडियो सेव होना स्टार्ट हो जाएगा।